नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से सिविल इंजीनियरिंग के इस बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो में। और दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ इस घर के छत के बारे में। दोस्तों, यहाँ पर इस घर की छत का जो स्लैब है, यहाँ पर सरिया भी बाँध चुके हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि प्लम्बर के द्वारा इलेक्ट्रिक के जो भी पाइप होते हैं वो सारे यहाँ पर फिट कर दिए गए हैं। इसके बाद दोस्तों, अब यहाँ पर सिर्फ स्लैब की कास्टिंग होना यानी कि कंक्रीटिंग होना बाकी है। दोस्तों, मैं आपको इस स्लैब के बारे में कुछ बताने वाला हूँ कि इसमें किस प्रकार से यहाँ पर सरिया बांधने का काम किया गया है, इसमें जो स्लैब है किस प्रकार से बांधी गई है। ठीक है दोस्तों, मैं आपको सबसे पहले बता दूँ कि यहाँ पर वन वे स्लैब में यहाँ पर सरिया बांधने का काम किया गया है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि एक बैंड अप बार एक इस ओर है, ठीक है, और जो दूसरा वाला बैंड अप बार इस ओर है। दोस्तों, यहाँ पर इस स्लैब में पहले स्लैब बीम बना दी गई है, जैसा कि आप यहाँ पर देख भी सकते हैं कि सारी जगह यहाँ पर जो स्लैब बीम बांधने का काम लगभग लगभग स्लैब बीम की कंक्रीटिंग पहले हो चुकी है। सारी बीम आप देख सकते हैं, सामने जो बीम है वो भी पहले कंक्रीट हो चुकी है, ये वाली बीम भी, और जो लास्ट में है वो वाला भी स्लैब बीम पहले से ही बनाया जा चुका है। दोस्तों, इस तरफ हम देखते हैं इसके फ्रंट में, तो फ्रंट में यहाँ पर जो स्टेयर केस बनाई गई है, ठीक है, उसमें भी यहाँ पर जो स्लैब बीम आप देख सकते हैं पहले ही स्लैब बीम की कंक्रीटिंग हो चुकी है। और यहाँ पर हम देख लेते हैं कि यहाँ पर जो स्टेयर केस बनाई गई है यानी कि जो सीढ़ी बनाई गई है उसमें फर्स्ट लैंडिंग तक का काम पहले किया जा चुका है और ये वाला जो पोर्शन है स्लैब के साथ किया जाएगा। और दोस्तों, जो स्लैब के सामने वाला जो पोर्शन है कट ऑफ वाला पोर्शन होता है, तो इसी जगह पर हमेशा आपको हिडन बीम यानी कि कंसील्ड बीम प्रोवाइड करना होता है ताकि यहाँ पर जो स्लैब है यहाँ पर नीचे की ओर ना झुक सके, इसीलिए यहाँ पर एक कंसील्ड बीम बीम से बीम तक बनाया जाता है, स्लैब बीम से स्लैब बीम तक बनाया जाता है। दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सारा काम लगभग हो चुका है। अब दोस्तों, मैं आपको बताने वाला हूँ कि यहाँ इस घर के जो स्लैब में जो सरिया बांधने का काम किया गया है। दोस्तों, कई लोग कहते हैं, यहाँ सारे इंजीनियर यही राय देते हैं कि स्लैब बीम और स्लैब की कास्टिंग हमेशा एक साथ की जाती है, लेकिन यहाँ पर आप देखिए कि पहले स्लैब बीम बना दी गई है। आप यहाँ पर क्लियरली देख सकते हैं कि स्लैब बीम सारी जगह लगभग कंप्लीट हो चुकी है और सरिया बांधाई का काम भी लगभग हो चुका है। अब इसमें सरिया किस प्रकार से बांधा गया है, ठीक है, सबसे पहले हम देख लेते हैं कि इसमें जो सरिया की जो स्पेसिंग है, ठीक है, जो डिस्ट्रीब्यूशन बार है आप देख सकते हैं, इनकी जो स्पेसिंग है सेंटर टू सेंटर पाँच इंच रखी गई है, ठीक है। अब ये वाला जो पोर्शन है, ठीक है, इस वाले जिसमें वन वे स्लैब में जो स्टील जो सरिया बांधा गया है, इसमें किस प्रकार से बीम वाले पोर्शन पर सरिया बांधा जाता है मैं आपको पूरा बताने वाला हूँ। देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम इसके सेंटर में देख लेते हैं कि जो वन वे वन वे वाला पार्ट यहाँ पर है, ये जो स्टील बांधा गया एल बाई फोर में स्टील यहाँ पर बैंड अप दिया जाता है, ठीक है, जैसा कि आप सभी जानते हैं, ठीक है। उसके बाद जो सरिया बीच में है, इन सरिया को बीम के ठीक है, जो ये बीम बांधने का काम किया जाता है तो पहले पूरी बीम कास्टिंग नहीं की जाती है, पहले इसे कुछ ओपन रखा जाता है, जिस जो कि हमारी प्लेट होती है, ये प्लेट आप देख सकते हैं, इसी प्लेट के लेवल में लगभग यह बीम बाँध, बीम की कास्टिंग की जाती है। उसमें हम देख सकते हैं कि जो डिस्ट्रीब्यूशन बार होता है, ठीक है, इस ये जो बीम के टॉप बार होता है उसी के नीचे से ये जो डिस्ट्रीब्यूशन बार आपके जाना चाहिए। तो यहाँ पर आप सारी और सारी जगह आप देख सकते हैं, सारी बीम में लगभग ऐसा ही काम किया गया है। अब हम देखते हैं कि जो पेंडअप बार है, ठीक है, इनमें किस प्रकार से यहाँ पर सरिया गया हुआ है आप देख सकते हैं। ठीक है, जो बैंडअप वाला एरिया होता है उसमें दो जगह से हमारे डिस्ट्रीब्यूशन बार चलते हैं। एक तो हमारा टॉप पे चलता है, जो टॉप की स्पेसिंग ज़्यादा हो जाती है, ठीक है, आप देख सकते हैं ये टॉप वाला स्टील है, ठीक है, और ये भी टॉप वाला स्टील है, इनकी स्पेसिंग हमेशा ज़्यादा होती है। और एक स्टील हमेशा नीचे से चलता है, यानी कि एक सरिया नीचे से, जो बीम वाला सरिया होता है, ठीक है, बीम वाले टॉप वाले सरिया के नीचे से यहाँ पर हमें देना होता है, जैसे कि यहाँ पर भी आप देख सकते हैं, यानी कि एक सरिया टॉप पे से जाएगा, ठीक है, जो बीम है बीम के एक टॉप पे से चलेगा और एक हमेशा बीम के नीचे से यहाँ पर देना होता है। जैसे कि पूरा आप देख सकते हैं सारी जगह यहाँ पर जो बीम का सरिया है कुछ इस प्रकार से ही बांधने का काम किया गया है। आप यहाँ पर भी देख सकते हैं दोस्तों, तो यहाँ पर भी एक सरिया टॉप पर है और एक नीचे से गया हुआ। लेकिन दोस्तों यहाँ पर एक गलती की गई है जो कि नहीं करना चाहिए था। देखिए दोस्तों यहाँ पर जो लास्ट में हम देखते हैं ये कि देखिए ये घर का एंड हो गया है, ठीक है, तो यहाँ पर जो डिस्ट्रीब्यूशन बार है, इन डिस्ट्रीब्यूशन बार को लगभग एंड पे ही ख़त्म कर दिया गया है, तो इसे वापस बैंड करना चाहिए था, यहाँ इसमें एक एल तो देना ही चाहिए था दोस्तों, यहाँ पर कोई भी एल नहीं दिया गया है, तो ये गलत काम किया गया है। और दोस्तों जितना भी हो सके आप स्लैब बीम और स्लैब एक साथ ही बनाएं। अगर स्लैब बीम और स्लैब एक साथ नहीं बनाते हैं तो कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होती, लेकिन जो टेक्निकली देखा जाए दोस्तों तो दोनों एक साथ होना चाहिए। लेकिन यहाँ पर पहले स्लैब बीम बना दी गई है, उसी के बाद यहाँ पर स्लैब का कास्टिंग किया जाएगा। ठीक है दोस्तों, आपको हमारा यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। थैंक यू दोस्तों।